एक वीडियो में तो सब कुछ डिस्कुस नहीं कर पाऊंगा, इसलिए मैं आपको सम्मेरी में छोड़ी-छोड़ी जो important चीज़ें वो मैं आपको बदा जेता हूँ. अगर आप जीतते हो, तो यहाँ पर आपको direct job offer कर दी जाएगी, ठीक है? तो यह इसके benefits हैं, आप सारी चीज़ें इसमें पढ़ सकते हैं, इसमें सारी चीज़ें काफी सारे लिखे हुए हैं, एक एक चीज़ यहाँ पर clarify इसे बताए हुआ है, ठीक है? तो आराम से बैठना, आदा घंटे पढ़ना, आपके दिमाग में सारी चीज़ें clear हो जाएंगी, ठीक है? तो सबसे बड़ी हारिंग आज की लिए यह हो गई है, तो देखो, डिलोइट की तरफ से एक हारिंग आ रही है, मार्के रिस्क, क्वांट, रिस्क एडवाईजरी के लिए हायर कर रहे है, चार दिन पहले ही अभी रिजिस्टर जॉब डाली गई है, और अगर इसके हम बात करें, तो analyst to assistant manager के लिए सारी designation अभी open है, full time permanent positions है, और notice period 0 to 15 days का है, और 0 से 4 year के experience वाला कोई भी इसमें apply कर सकता है, basic requirements वगर आप सारे पढ़ सकते हो, इसमें apply कर सकते हो, ठीक है, और basic requirements में लिखा है, education में, any graduate post graduation can apply, C++ वगरा के लिए लिखा हुआ है, C++, market risk analysis, python वगरा के बारे में थोड़ी बहुत knowledge इन लोगा ने मांगी है, ठीक है, तो important hiring opportunity है, if you want, you can apply, easy apply का option है, तो fatak से apply भी हो जाएगा, then we have a hiring opportunity from Kovet, hiring for front end developer internship, खुदी hire कर रही है, Kovet, ठीक है, hiring process में resume short listing, then assignment round, then technical interview round, then HR round, यह आपका रहने वाला है, pay package आपको 20-25,000 रुपे का मिल जाएगा front end में, 10-12 लाग का आपको job offer भी मिल सकता है, और remote location रहेगी, और 5-6 hours date आपको काम करना पड़ेगा, तो बहुत अच्छी opportunity यहाँ पर यह आपके लिए हो सकती है, so I would suggest कि इसमें जरूर आप apply करें, then ZF की तरफ से गर आपने अपने अप्लाइ नहीं करिया है, graduate engineer training के लिए यह यह लोग hire कर रहे है, B. B. Tech Freshers को, so you can apply for this as well, then we have a hiring opportunity from MakerBal, hiring for DevOps engineer job, basic requirements you can read here in the detail, screening, assessment, HR interview, then selection, यह आपको पूरा राउंड होने वाला है, then we have a opportunity from browser stack, they are hiring for full stack intern, 2024 graduate, 8.5c GPA plus चाहिए, और 2024 बैच के लिए यह opportunity रहेगी browser stack की, हमेशा थोड़े लोगों को shortlisting का mail जरूर भेजते हैं, और आपको apply कैसे करना है, यह वाला form आपको fill भरना करेगा, ठीक है, यहाँ से apply नहीं करना है, यह मैं पहले ही clear कर देता हूं, तो मैं यह वाला डालूंगा ही नहीं, क्योंकि कई लोग क्या करेंगे, मेरे कहने के बाब जूद, यहीं से apply करेंगे, तो यह मैं नहीं चाहता कि आप करें, यह वाला form ही डाल दूँगा मैं, लेकर यह job description है, तो आप वीडियो को pause करके पड़ सकते हो, ठीक है, 24 batch के लिए पहले clear कर देता हूं, 24 batch के लिए यह वाला form में डाल दूँगा description में, and if you are interested in pursuing full stack intern role, if selected, the role will be start on 15th January, तो जो पूरी process है, वो बड़ी जल्दी खतम हो जाएगी यहां पर, ठीक है, तो 15 January तक आपके हाथ में offer आपको मिल जाएगा, तो बहुत फटाफट से सब कुछ होने वाला है, तो इस form को आप submit कर सकते हो, ठीक, then we have a hiring opportunity from, अपनी बस, they are hiring for UA UX designer job, बसे requirements, you can read it in the detail and apply, तो एक और बड़ी opportunity की बात करते हैं, that is from Applesun, they are hiring for software engineer, वन जो रोल, और इसमें, कल्यानी सिंह, जो HR है, वो हायर कर रहे हैं, जो अपको चिछोब लोकेशन की बात करते हैं, तो बैंगलोर रहेगी आपकी, बिजी requirements वगर आप यहां पर सारी पढ़ सकते हैं, इसमें अप्लाइ कर सकते हैं, अप्लाइ कर सकते हैं, अप्लाइ कर सकते हैं, अप्लाइ कर सकते हैं, डिटा स्टुक्श्य जावा, C++, Python वगर रहेगी नहीं लोगने मांगी, अप्लाइ कर दो अप्लाइ कर सकते हैं, तो एक्रप्लाइ कर सकते हैं,